नमस्कार प्यारे साथियों, मैं अंकित कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Examcart Live पर। तो आज है एक नवंबर, डिस्कस करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs जो आपके आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा एग्जाम कार्ट की रैपिड सीरीज़ के बारे में। काफ़ी अच्छी बुक्स हैं ये। इस सीरीज़ में पूरी छः किताबें हैं जो आपकी परीक्षा के लिए एक माइलस्टोन यानी कि मील का पत्थर साबित होंगी। आप लोग ध्यान रखना, अगर आप इनको एग्जाम कार्ट की वेबसाइट से ख़रीदोगे, अगर आप इन बुक्स को एग्जाम कार्ट की वेबसाइट से ख़रीदोगे तो आपको इन बुक्स की जो कॉस्ट पड़ेगी वो पड़ेगी 35% डिस्काउंट के साथ में। कितने? 35% डिस्काउंट के साथ में 800 कुछ रुपए की। लेकिन जैसे ही आप मेरे नाम का कोड यूज़ कर लेंगे तो यही बुक्स की जो कीमत है ये सिर्फ और सिर्फ बचेगी कितने रुपए की? छः सौ चौरासी रुपए की। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्या है आज का। हाल ही में आज़ादी का अमृत महोत्सव के भाग के रूप में 2 से 31 अक्टूबर तक फिट इंडिया फ्रीडम रन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो आप ध्यान रखना, ये इसका तीसरा संस्करण था। ये फिट इंडिया रन का मैंने आपको जैसा कि बताया तीसरा संस्करण था। आज़ादी का अमृत महोत्सव के एक भाग के रूप में 2 से 31 अक्टूबर तक fit India freedom run 3.0 यानी 0 का आयोजन किया गया। विजय सॉरी इसका विषय क्या था बेटा? तो ध्यान रखना, आज़ादी के 75 साल फिटनेस रहे बेमिसाल। ये इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग नोट कर लेना सारी चीज़ें। वैसे तो PDF आपको अवेलेबल करा दी जाती है। अगर आप इसके उद्देश्य की बात करेंगे तो ध्यान रखना, बेहतर स्वास्थ्य और फिटनेस के लिए लोगों में पैदल चलने और दौड़ने की आदत डालना है। फिट इंडिया फ्रीडम रन की शुरुआत की बात करोगे तो 2020 में की गई थी। इसका पहला संस्करण 2020 में और दूसरा संस्करण इसका जो है 21 में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, 31 अक्टूबर को देश भर में आधुनिक भारत के एकीकरणकर्ता लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की कौन सी जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई? एक सौ सैंतालीसवीं, एक सौ अड़तालीसवीं, एक सौ उनचासवीं या फिर एक सौ पचासवीं? तो ध्यान रखना आप लोग, एक सौ सैंतालीसवीं थी ये। इस दिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की अगर आप बात करोगे तो इनका जन्म 31 अक्टूबर को 1875 को नाडियाद, जो कि गुजरात में हुआ था। एक चीज़ का और ध्यान रखना, 1900 में उन्होंने गोधरा जिला में अधिवक्ता का एक स्वतंत्र कार्यालय स्थापित किया। अगर इनकी बात करोगे तो भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेताओं में से ये एक थे। जानते हैं इनके तो बारे में एक दो फैक्ट जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके हर परीक्षा के लिए। देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन से ये जुड़े हुए थे। 1928 में गुजरात के बारदोली सत्याग्रह में उन्हें सरदार की उपाधि प्राप्त की गई थी। भारत छोड़ो आंदोलन की अगर बात करोगे तो 1942 में भारत के लोगों को प्रेरित करने के लिए विद्रोह का नेतृत्व किया गया। भारत का राजनीतिक अगर एकीकरण की बात करोगे आप, भारत के राजनीतिक एकीकरण की अगर यहाँ पे बात करोगे तो 1947 में इन्होंने 500 से अधिक रियासतों को संघ में मिलाने का प्रयास किया था। 15 दिसंबर 1950 को सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का निधन हो गया था। क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे पूछा गया है कि Luiz Inacio Lula da Silva किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? इनको किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? तो इनको ब्राजील का चुना गया है, जो वर्तमान में अभी बोल्सनारो, इनको इन्होंने क्या किया है बेटा? हराया है अभी जो चुनाव हुआ था, ठीक है, तीस अक्टूबर को। एक चीज का ध्यान रखना, ये लोग ये जो पद ग्रहण करेंगे ये एक जनवरी 2023 को करेंगे। ब्राजील की राजधानी की बात करोगे तो ब्राजीलिया है और मुद्रा जो है यहाँ की ब्राजीलियाई रियाल है। देखते हैं आगे। देखिए, गुजरात में एक हादसा हो गया था, उस हादसे में कई लोग मारे गए, लगभग सौ से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई है, यानी कि डेढ़ सौ लोगों की लगभग इसमें मृत्यु हुई है। आपसे ये पूछा है ये किस राज्य में स्थित है, तो आप ध्यान रखना ये गुजरात में स्थित है, मच्छू नदी पर। किस पे? मच्छू नदी पर ये स्थित है। इसको गुजरात के पर्यटन स्थलों में भी शामिल किया गया है। अगर इसकी बात करोगे तो अठारह सौ सतासी में मोरबी के पूर्व शासक जो वाघजी थे, सर वाघजी, उन्होंने इसका निर्माण करवाया था और ये ब्रिटिश शासनकाल का बेहतरीन इंजीनियरिंग का नमूना भी था है, ठीक है। Question number five, question number five में आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एकता नगर में भूल भुलैया उद्यान यानी कि मेज गार्डन, यहाँ पे भूल भुलैया कहाँ पे, तो एकता नगर में, ठीक है, और मियावाकी वन उद्यान का उद्घाटन किया, ठीक है। तो ये बेटा किस राज्य में स्थित है? तो ये एकता नगर गुजरात में स्थित है, ठीक है। इसको यंत्र के आकार का तो बनाया गया है जिसमें सकारात्मक ऊर्जा संचार करे। भूल भुलैया उद्यान के पास में मियावाकी वन पद्धति द्वारा लगभग एक लाख नब्बे हजार पौधे भी लगाए गए हैं। अब देखो ये मियावाकी कौन है, तो वन का नाम मियावाकी जापान के एक वनस्पति शास्त्री हैं और पारिस्थितिकी विज्ञानी डॉक्टर अकीरा मियावाकी के नाम पर ही दिया गया है। क्यों दिया गया है? देखिए, अगर आप पारंपरिक, अगर आप यहाँ ध्यान देंगे इस चीज को थोड़ा सा हल्का सा, पारंपरिक तौर पर अगर कोई वन आप उगाते हो तो उसमें लग जाते हैं आपको 20 से 30 साल उसको विकसित होने में। लेकिन मियावाकी अगर पद्धति अगर से अगर आप उगाते हो तो दो से तीन वर्ष में ही वो जो वन है वो विकसित हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस राज्य सरकार ने केंद्रीय जाँच ब्यूरो को पहले से दी गई सामान्य सहमति वापस ले ली है? तो तेलंगाना ने। भाई ये देखो होता क्या है, आपको यहाँ पे मैं समझा देता हूँ। अब देखो, इसके तहत सीबीआई को अब राज्य में किसी भी मामले में जाँच के लिए पूर्व सहमति आवश्यक होगी। देखो एक चीज का आप लोग ध्यान रखना यहाँ पे कि दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 की धारा 6 के अनुसार सीबीआई को किसी मामले की जाँच करने के लिए संबंधित राज्य सरकारों से सहमति की आवश्यकता होती है। सीबीआई को राज्य सरकारों से दो प्रकार की सहमति मिलती है। एक तो होती है केस विशिष्ट सहमति और सामान्य सहमति। आमतौर पर राज्य सरकारों द्वारा राज्य में केंद्र सरकार के कर्मचारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के मामले में निर्बाध जाँच सीबीआई की मदद करने के लिए सामान्य सहमति दी जाती है। सीबीआई की अगर बात करोगे तो ये केंद्र सरकार की एक प्रमुख इन्वेस्टिगेशन यानी कि अन्वेषण एजेंसी है जो भ्रष्टाचार की रोकथाम पर संथानम समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ बासठ से चौसठ द्वारा इसको जो है स्थापना की सिफारिश की गई थी इसकी। उन्नीस में गृह मंत्रालय के एक प्रस्ताव द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। और आज इस चीज़ का ध्यान रखना आप लोग कि दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 से ये अपनी शक्तियाँ भी प्रदान करती है, यानी कि उस एक्ट से इसको पावर मिलती हैं। हाल ही में किस राज्य की हवा को स्लो पॉइजन की तरह बताया गया है? तो आप ध्यान रखना, दिल्ली राज्य की वो हवा है जिसे स्लो पॉइजन बताया गया है। दिल्ली में शनिवार से प्रदूषण का स्तर बेहद खराब कैटेगरी में पहुँच गया। दिल्ली में ओवरऑल एयर क्वालिटी इंडेक्स 373 यानी कि 373, जो जनवरी के बाद से सबसे खराब स्तर है। दिल्ली के प्रदूषण में पराली धुएँ की भागीदारी भी बढ़कर 21% हो गई है, जो इस सीजन में अब तक की सबसे अधिक है। दिल्ली एनसीआर में हवा की गुणवत्ता चार अलग-अलग चरणों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। स्टेज वन यानी कि ए क्यू आई यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स 2012 300। दूसरा है जिसमें आपका बहुत खराब आती है एयर क्वालिटी इंडेक्स 301 से 400, और थर्ड जो है वो है गंभीर जिसमें 401 से 450 तक रहता है, और फोर्थ में रहेगा आपका गंभीर प्लस जिसमें एयर क्वालिटी इंडेक्स आपका 450 से अबव रहता है, ठीक है।
देखिए थोड़ा सा यहाँ पे जानेंगे, ग्रैप के बारे में आपको बताया गया है। ग्रैप उपायों को लागू करने का कार्य 2020 से वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग यानी कि CAQM द्वारा किया जाता है। CAQM basically इसका शॉर्ट नेम है, यहाँ पे ध्यान रखना आप लोग। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021 के तहत गठित एक वैधानिक निकाय है तथा CAQM ने पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण प्राधिकरण यानी कि EPCA को प्रतिस्थापित किया था। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा गया है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भारत की पहली C two nine five transport aircraft निर्माण सुविधा की आधारशिला रखी है? तो गुजरात में। देखिए C two nine five transport aircraft निर्माण सुविधा टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड यानी TASL और एयरबस डिफेंस एंड स्पेस द्वारा संयुक्त रूप से स्थापित की जाएगी। सी टू नाइन फाइव विमान भारतीय वायुसेना में पहले सेवारत एवरो विमान की जगह लेगा। मई 2015 में रक्षा अधिग्रहण यानी परिषद यानी कि DAC, ठीक है, द्वारा एयरबस और TASL को यह प्रोजेक्ट सौंप दिया गया था। सितंबर 2021 में रक्षा मंत्रालय MOD ने छप्पन यानी कि 56 C to nine five विमानों की खरीद के लिए Airbus defence and space Spain के साथ इक्कीस हजार नौ सौ पैंतीस करोड़ के सौदे पर हस्ताक्षर किए। C two nine five five यानी कि फाइव टू टेन टन की क्षमता का एक विमान है जिसका उपयोग इकहत्तर यात्रियों या फिर 50 पैराट्रूपर्स को के सामरिक परिवहन के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन में यहाँ आपसे पूछा गया है, हाल ही में किसने Delhi university celebrating hundred glorious years नामक पुस्तक लिखी? तो आप ध्यान रखना, हरदीप सिंह पुरी जी ने ये पुस्तक लिखी है। स्टैचू ऑफ बिलीव का उद्घाटन कहाँ किया गया है? राजस्थान में किया गया है। ये भगवान शिव की मूर्ति है और विश्व की अब तक की सबसे ऊंची मूर्ति है ये भगवान शिव की। थोड़ा जानेंगे इसके बारे में कहाँ है, तो स्थान वही नाथद्वारा, आपका नाथद्वारा जो जिला राजसमंद राजस्थान में पड़ेगा। किसने बनाया है? तो बिल्डर सपूर जी पल्लोन जी ने ग्रुप ने द्वारा इसको बनाया गया है। दूसरी चीज आप ध्यान रखेंगे इसकी ऊंचाई कितनी है, तो 369 फीट और 112 मीटर आप इसको कह सकते हो। अगर इस मूर्ति की बात करोगे तो ये भगवान शिव जी को समर्पित है।
और विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति भी है। बरसात और धूप से बचाने के लिए इस पर जिंक की कोटिंग के बाद में कॉपर कलर किया गया है। प्रतिमा के निर्माण में तीन हजार टन स्टील और ढाई लाख टन जो लोहा है, यानी ढाई लाख क्यूबिक टन कंक्रीट का इस्तेमाल हुआ है। क्लियर है? अच्छा, ये तीन हजार टन स्टील और लोहा दोनों का ही मिक्सचर है। क्लियर है? चलिए, तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। आपसे मुलाकात करेंगे अगली वीडियो में। एक चीज़ आप लोग ध्यान रखना, अगर आपको किसी भी गवर्नमेंट जॉब का लेटेस्ट नोटिफिकेशन देखना है या उस नोटिफिकेशन की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप विजिट करिए भर्तीपुर, इसकी पीडीएफ मिल जाएगी भर्तीपुर टेलीग्राम पे। और आपको जो हमारी पीडीएफ करंट अफेयर वाली हैं वो मिल जाएंगी आपको Telegram Examcart Live two channel पे। ठीक है, तो मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.